नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं Kajol Narayan. शुरुआत करेंगे खबरों की। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण अब से कुछ ही देर में संसद में अपना चौथा बजट पेश करने वाली हैं। बजट पेश करने से पहले वो वित्त मंत्रालय पहुंच चुकी हैं। इसके बाद उन्होंने राष्ट्रपति से मुलाकात की। वित्त वर्ष 2022 से 23 के लिए पेश होने वाले इस बजट से आम आदमी को काफी उम्मीदें हैं। इस बजट में इनकम टैक्स की सीमा में छूट की भी उम्मीद जताई जा रही है। तो अब से कुछ ही देर में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण संसद में अपना भाषण देंगे, उसके बाद वो बजट पेश करेंगे। इस बजट से आम जनता को बहुत सारी उम्मीदें हैं। हर साल आम जनता को बहुत उम्मीदें होती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी रह जाती है, जिसकी वजह से आम जनता बजट पर बहुत सारे सवाल उठाती है और विपक्ष भी सवाल उठाता है। इस बार इस लाल पोटली से क्या कुछ निकलने वाला है, ये देखना होगा। चलिए आगे बढ़ते रुख करेंगे कुछ और खबरों का। आगरा की 3 विधानसभाओं में सीएम योगी पार्टी प्रत्याशियों के प्रचार के लिए पहुंचे। सबसे पहले फतेहपुर सीकरी विधानसभा के किरावली में पहुंचे, जहां फतेहपुर सीकरी विधानसभा सीट से बीजेपी के प्रत्याशी चौधरी बाबूलाल के पक्ष में मतदाता संवाद कार्यक्रम को संबोधित किया। इस दौरान सीएम योगी ने सपा और बसपा की सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि सपा और बसपा सरकार की सोच परिवारवादी थी और काम दंगावादी था। इनकी सरकार और बीजेपी की सरकार में फर्क साफ है। 2017 से पहले कोई सुरक्षित नहीं था, बेटियां स्कूल नहीं जा सकती थी। मुजफ्फरनगर का दंगा हो या बुलंदशहर, मेरठ का उपद्रव, मुख्यमंत्री के नाक के नीचे लखनऊ में दंगे होते थे। पिछली सरकार के लिए परिवार का विकास ही इन सबका विकास था। 5 साल तक डबल इंजन की सरकार ने राष्ट्रवाद और सुशासन के मुद्दे पर काम किया है।
सरकार है प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में आज पूरा देश विकास के एक नई ऊंचाइयों की ओर तेजी के साथ बढ़ रहा है। भारत दुनिया के अंदर एक महाताकत के बनकर के उभर रहा है। हर गरीब को, हर किसान को, हर नौजवान को, हर महिला को आज सम्मान मिल रहा है। और आप देख सकते हैं, हर गरीब को शासन की योजना के साथ जोड़ने के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना किसानों के लिए हो, गरीबों को उनकी उपज का दाम देने का हो, फूड प्रोसेसिंग सेंटर के रूप में आलू प्रोसेसिंग के लिए अलग अलग यूनिट लगाने की कार्रवाई हो। अभी हम लोगों ने मथुरा में लगाया है, एक बहुत बड़ा उद्योग लगाया है जहां 1 लाख मीट्रिक टन आलू की प्रोसेसिंग हर साल होगी। किसान को अच्छा दाम मिलेगा और किसान खुशहाल होगा। या बेटियों की सुरक्षा में कितना खेल होता था, लेकिन आज बेटी भी सुरक्षित है, प्रदेश में दंगे नहीं होते, अब तो दंगा करने वाले को 10 बार सोचना पड़ता है कि दंगा करेंगे तो पोस्टर चस्पा हो जाएंगे। बाप दादों ने जो नैतिक अनैतिक तरीके से कमाया है सब बिक जाएगा। इसलिए सभी लोग आज दंगा करने से भागते हैं। नहीं तो भाइयों बहनों, सपा की सरकार में हर तीसरे दिन एक दंगा होता था। एक नियति बन चुकी थी प्रदेश की दंगा करने की। और इसलिए आज हम सब आए हैं आपके बीच में आपसे कहने के लिए, मात्र भारतीय जनता पार्टी एक पार्टी है जो गांव, गरीब, किसान, नौजवान, महिलाएं और समाज के प्रत्येक तबके के हितों के कार्य करने के लिए पूरी प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रही है।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण 2022 से 23 के लिए आम जनता के लिए बजट पेश कर रही हैं लोकसभा में। चलिए आपको सुनवाते हैं।
Honorable Speaker, we are marking Azadi Ka Amrit Mahotsav and have entered into Amrit Kal, the 25-year-long lead up to India at 100. Honorable Prime Minister in his Independence Day address had set out the vision for India at 100. By achieving certain goals during Amrit Kal, our government aims to attain this vision. They are complementing the macroeconomic level growth focus with a microeconomic level all-inclusive welfare focus, promoting digital economy and fintech, technology-enabled development, energy transition, and climate action, and relying on virtuous cycle starting from private investment with public capital investment, helping to crowd in private investment. Since 2014, our government's focus has been on empowerment of citizens, especially the poor and the marginalized. Measures have included programs that have provided housing, electricity, cooking gas, and access to water. We also have programs for ensuring financial inclusion and direct benefit transfers. We are committed to strengthening the abilities of the poor to tap all opportunities. Our government constantly strives to provide the necessary ecosystem for the middle classes, a vast and wide section which is populated across various middle income brackets, to make use of the opportunities they so desire. This budget seeks to lay the foundation and give a blueprint to steer the economy over Amrit Kal of the next 25 years, from India at 75 to India at 100. It continues to build on the vision drawn in the budget of 21-22.
Its fundamental tenets, which included transparency of financial statement and fiscal position, reflect the government's intent, strengths, and challenges. This continues to guide us. The initiatives of the last year's budget have seen significant progress and have been provided with adequate allocations in this budget as well. The strengthening of health infrastructure, speedy implementation of the vaccination program, and the nationwide resilient response to the current wave of the pandemic are evident for all. The productivity-linked incentive in 14 sectors for achieving the vision of Atmanirbhar Bharat has received excellent response, with potential to create 60 lakh new jobs and an additional production of 30 lakh crore during next 5 years. Towards implementation of the new public sector enterprise policy, the strategic transfer of ownership of Air India has been completed. The strategic partner for Neelanchal Ispat Nigam Limited has been selected. The public issue of the LIC is expected shortly. Others too are in the process for 2022-23.
Please no, आपको पर्याप्त मौका, पर्याप्त अवसर मिलेगा, बैठे बैठे टिप्पणी मत कीजिए।
The National Bank for Infrastructure Development and National Asset Reconstruction Company have commenced their activities. Honorable Speaker, sir, Budget 2021-22 had provided a sharp increase in provision for public investment or capital expenditure. Throughout the year, with the Honorable Prime Minister guiding the implementation, our economic recovery is continuing to benefit from the multiplier effect. This budget continues to provide impetus for growth. It lays a parallel track of, one, a blueprint for the Amrit Kaal, which is futuristic and inclusive. This will directly benefit our youth, women, farmers, the scheduled castes, and the scheduled tribes. And number two, big private public investment. Number two, big public investment for modern infrastructure, readying for India at 100. This shall be guided by PM Gati Shakti and be benefited by The synergy of multimodal approach. Moving forward on this parallel track, we lay the following four priorities: PM Gati Shakti, inclusive development, productivity enhancement and investment, sunrise opportunities, energy transition and climate action, and four, financing of investments.
तो लोकसभा में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आम बजट पेश कर रही हैं। भारत को और आम जनता को बहुत उम्मीदें हैं इस बजट से। जैसा कि अभी निर्मला सीतारमण भी कह रही थी कि ये 25 सालों का बुनियादी बजट है, अर्थव्यवस्था को मजबूती मिल रही है, जीडीपी लगातार ग्रोथ कर रही है, लेकिन इसका असर इस साल कितना होने वाला है ये तो वक्त बताएगा। फिलहाल उम्मीदों का बजट आज पेश हो रहा है। चलिए आगे बढ़ते रुख करें कुछ और खबरों का। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने uttar pradesh विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन दाखिल कर दिया। अखिलेश यादव ने मैनपुरी की करहल सीट से पर्चा भरा। उनके साथ सपा के वरिष्ठ नेता रामगोपाल यादव, तेज प्रताप यादव और सोहरन यादव मौजूद रहे। ये पहली बार है जब सपा अध्यक्ष और uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव विधानसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं। वो वर्तमान में आजमगढ़ निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा सांसद है। करहल सीट सपा का गढ़ है। वो यहाँ पर 7 बार जीत दर्ज कर चुकी है। उसे सिर्फ 2002 में यहां बीजेपी के हाथों हार मिली थी। सपा के सोबरन सिंह यादव करहल सीट से मौजूदा विधायक है।
देश का सबसे अच्छा एक्सप्रेसवे उनके क्षेत्र से होकर के गुजरता है।
अच्छा विवेक जी,
अखिलेश जी आपने अरे हिंदी खबर को नीचे करो।
बड़ी मंडी बन रही थी, यहाँ नौकरी रोजगार के अवसर पैदा होते हैं।
अखिलेश जी इस तरफ, सर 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 इस तरफ।
इसलिए इस सरकार ने जनता को धोखा दिया है। इस बार जनता इनको सबक सिखाएगी। जो लोग नकारात्मक राजनीति करते थे उनके साथ व्यवहार हरा करके होगा। और जिन लोगों ने किसानों को 700 किसान शहीद हुए हैं भारतीय जनता पार्टी के गलत फैसले की वजह से, आंदोलन जो चला उसमें 700 किसानों की जान गई, शहीद हुए। अगर भारतीय जनता पार्टी का एक एक उम्मीदवार कान पकड़ करके 700 उठक बैठक भी लगाएगा तब भी किसान उन्हें माफ नहीं करेंगे।
वहीं दूसरी तरफ मैनपुरी के करहल से बीजेपी प्रत्याशी एसपी सिंह बघेल ने यूपी चुनाव के लिए अपना नामांकन दाखिल किया। उनका सामना अखिलेश यादव से होगा, जो इस क्षेत्र से सपा के उम्मीदवार हैं। तो कांटे की टक्कर इस बार देखने के लिए मिलती है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि 7 बार यहां पर सपा जीत चुकी है और ये गढ़ है सपा का। सिर्फ 2002 में बीजेपी के हाथों हार मिली थी सपा को, लेकिन इस बार क्या कुछ होने जा रहा है ये तो वक्त बताएगा। 10 मार्च का हमें इंतजार करना होगा। लेकिन एसपी सिंह बघेल भी पूरी दावेदारी ठोक रहे हैं और जीत का परचम लहराने की बात कह रहे हैं।
वहीं गोरखपुर का चुनाव काफी दिलचस्प हो गया है। चंद्रशेखर आजाद की उम्मीदवारी के बाद गोरखपुर की सदर सीट काफी हॉट सीट हो गई है। ऐसे में गोरखपुर पहुंचे चंद्रशेखर आजाद ने जमकर योगी आदित्यनाथ पर निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने कहा कि मुझे अगर जनता समर्थन देती है तो मैं योगी आदित्यनाथ के खिलाफ जांच कराकर उन्हें जेल भेजने का काम करूंगा, चाहे वो मुख्यमंत्री हो चाहे वो कोई भी हो, जांच में जो भी दोषी हो उसे जेल जाना पड़ेगा। मठ को लेकर उन्होंने कहा कि मैं यहाँ से जब चुनाव जीत जाऊंगा तो मठ को और आपको बताऊंगा कि क्या कुछ यहाँ का काला चिट्ठा है।
सहारनपुर uttar pradesh का रहने वाला, मुख्यमंत्री जी से नज़दीक हूँ। वो Uttarakhand के हैं, मैं uttar pradesh का हूँ। हम पिछले 5 साल यहाँ लड़ते रहे और अब भी हम गोरखपुर लड़ने के लिए आए, क्योंकि हमने घोषणा की थी जहाँ से मुख्यमंत्री लड़ेंगे हम लड़ेंगे। मुख्यमंत्री जी पहले अयोध्या कहते रहे, फिर मथुरा और उसके बाद रिवर्स गियर लगाया। मैंने पहली बार देखा कि रिवर्स भी फोर्थ गियर होता है, सीधे अयोध्या। और अयोध्या में भी बड़ा खेल किया परिसीमन में, जो माइनॉरिटी का वोट, जो मन बनाए बैठा था कि मुख्यमंत्री को सबक सिखाना जिन्होंने अन्याय सहा है, उस वोट को डिवाइड कर दिया दूसरी विधानसभा में। इस परिसीमन पे भी दोबारा बड़ा काम होगा। जैसे गोरखपुर की जनता ने टीएन सिंह जी को सबक सिखाया 1971 में, जैसे गोरखपुर की जनता ने उपचुनाव में इनको सबक सिखाया, ऐसे ही इस बार के विधानसभा चुनाव में भी गोरखपुर की जनता मुख्यमंत्री जी को सबक सिखा के बताएगी कि ना तो गोरखपुर की जनता गुलाम है, वो लड़ने वाले को पसंद करते हैं, ना ही मुख्यमंत्री जी यहाँ के तानाशाह हैं, हिटलर है, ना ही मालिक। जनता जवाब देगी चुनाव में। चुनाव तैयार है, मैं लगातार यहाँ रहूँगा और कल भी मैं कई मामलों में मिला था। यहाँ महिलाएं दर्द भटक रही है न्याय के लिए, थाने में रिपोर्ट नहीं दर्ज होती। अब ऐसा नहीं होगा। अब यहाँ नौजवानों का भाई उनके हक की लड़ाई के लिए, माओ बहनों का बेटा उनके हक की लड़ाई के लिए यहाँ मौजूद है। मैं कल गया था प्रियंका के घर और ये मैं मीडिया के साथियों को दिखाना चाहता हूँ, ये विकास है गोरखपुर का, ये शहर है। आप अगर करीब से देखेंगे ना, देखिए मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये गोरखपुर का विकास है।
और यहाँ रुक रहे हैं छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद होंगी कुछ और बड़ी खबरें।
सरकारों से सवाल पूछना है मेरी आदत। मैं वो नहीं हूं जो सत्ता से सवाल नहीं पूछते, मैं वो हूं जो सत्ता से ही सवाल पूछता हूं। मैं जनता के मुद्दे उठाता हूं, उसी पे बात करता हूं। राष्ट्रहित, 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 किसी ने राष्ट्रहित नहीं दिखाया।
मेरा अंदाज है बेबाक।
माननीय मेनका गांधी जी, आपने कहा कि तुम्हारे पिता क्या चपरासी थे, तो सुनिएगा, सांसद जी हमारे देश के प्रधानमंत्री भी चाय बेचते थे।
हम उठाते हैं आपके मुद्दे।
माहौल गर्म है, मुद्दा भी गर्म है।
ठोक बजा के पूछिए इनसे कि क्या वादे कर रहे हो, नहीं कर रहे हो तो रिजाइन करोगे।
अपना जोश और वोट बचा के रखिएगा।
चलिए, भारत माता की।
हम लेते हैं सीधा सरकारों से जवाब। बहुत सारे सवाल हैं, जवाब दीजिएगा। इस आंदोलन में बहुत सारे किसानों ने अपनी जान गंवा दी। लखीमपुर तो आप पहुंच गए, पंजाब में क्या किसी किसान की मौत नहीं हुई?
न पक्ष न विपक्ष, सिर्फ निष्पक्ष। सब यहाँ किसान परिवार से आते हैं, आप क्यों खेत दिखा रहे हैं? आपकी सरकार में किसान क्या खुदकुशी नहीं करते थे? तब आपकी सरकार आती है।
हम हैं News World India.
मेरे भारत में लोगों को बरगलाना इतना आम क्यों हो गया है? मेरे भारत में फेक न्यूज फैलाना इतना आम क्यों हो गया है? तो ऐसे में जब सच और झूठ के बीच फर्क करना हो जाए मुश्किल, तब भारत @9 में हम बात करेंगे उस परत दर परत की जहां से सच बेनकाब होगा। आज के दौर में सच बोलना मुश्किल हो सकता है, लेकिन ईमानदार लफ्ज अपने रास्ते ढूंढ लेते हैं। अगर हमारे सवाल समाज में कुछ अच्छा बदलाव ला सकते हैं, तो हम झूठ की दीवारों के पीछे खड़े नहीं रह सकते। तो सोमवार से शुक्रवार तक मुलाकात होगी आपसे News World India के special news broadcast Bharat at 9 पर।
देखिए भारत @9 Kavendra Chauhan के साथ सिर्फ News World India पर।
वक्त बदला, सरकारें बदली, चेहरे बदले, मुद्दे बदले, नहीं बदला तो उसका अंदाज।
गद्दा सूबे की कमान एक बार फिर से संभालेंगे।
कल को आप मुझे प्रधानमंत्री का मौका, ऐसे इनसे मौके से थोड़ी मौका प्रस्त थोड़ी हूं मैं।
जिसके सवाल बने Uttarakhand की आवाज।
125 ठेके ज्यादा दे दिए।
जो ठेका खोलना मेरी मजबूरी।
18 सालों में ऐसी जगह पर जहां पे आज तक कभी शराब की दुकानें नहीं खुली, आपने वहां पर शराब के ठेके दे दिए।
जगह नहीं, अंदाज वही।
आप लोग बताते नहीं, सफेद पोश का नाम लेते हैं, वो सफेद पोश कौन है आप बताते ही नहीं।
हम क्यों बताएं, तुम बताओ, ये इनको करना चाहिए।
आपको इस जांच से डर तो नहीं लग रहा?
हमें काहे को डर भैया?
तो अपना लूटा गैरों में कहाँ दम था, मेरी किश्ती डूबी वहां जा पानी कम था। हरीश रावत के साथ भी यही हुआ।
देखिए पूछता है Uttarakhand तिलक चावला के साथ, सोमवार से शनिवार शाम 5 बजे।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का बहुत स्वागत है। रुक करेंगे खबरों का। हमीरपुर में एक और बड़ी सियासी उथल पुथल देखने को मिली। वरिष्ठ सपा नेता और सपा से मौजूदा एमएलसी रमेश मिश्रा बीजेपी में शामिल हो गए। बता दें कि रमेश मिश्रा अखिलेश यादव और सपा सरकार में तत्कालीन खनन मंत्री गायत्री प्रसाद के बेहद करीबी माने जाते हैं। इतना ही नहीं, रमेश मिश्रा सपा सरकार में हुए 10,000 करोड़ के खनन घोटाले में सीबीआई जांच के घेरे में भी रहे हैं।
पश्चिमी यूपी में जैसे जैसे चुनाव की तारीख नजदीक आ रही है, चुनावी माहौल में भी गर्माहट होती जा रही है। बुढ़ाना विधानसभा से गठबंधन से राजपाल बालियान तो बीजेपी से उमेश मलिक को प्रत्याशी बनाकर मैदान में उतारा है। दोनों प्रत्याशी जाट समुदाय से आते हैं, दोनों की ही अच्छी पकड़ मानी जाती है। यहां पर राजपाल बालियान भी पूरे दमखम के साथ लड़ रहे हैं और लगातार ग्रामीणों के बीच जनसंपर्क कर रहे हैं। आज उन्होंने बुढ़ाना विधानसभा के कई गांव में पहुंचकर नुक्कड़ सभाएं की, लोगों से एकजुट होकर गठबंधन के पक्ष में वोट डालने के लिए अपील की। इस दौरान बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और अन्य तमाम मुद्दों पर बीजेपी सरकार को घेरने की कोशिश भी की है। हमीरपुर में बसपा प्रत्याशी प्रसन्न भूषण अहिरवार ने नामांकन के दौरान कोविड नियमों और आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई। इस दौरान उन्होंने बिना मास्क और बिना सोशल डिस्टेंसिंग के समर्थकों के साथ नजर आए। इतना ही नहीं, पार्टी का गमछा भी गले में डाले दिखाई दिए। प्रशासन के नाक के नीचे जिलाधिकारी कार्यालय गेट पर आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई जा रही थी, लेकिन प्रशासन आंखें मूंदे खड़ा हुआ था।
चुनावी मुद्दे जो मेरे राठ क्षेत्र को पिछड़े के दर्जे में रखा जाता है, इसको इस तरीके से विकास करना है मुझे, ये मेरा संकल्प है, इस तरीके से विकास करना है कि सभी लोग फिर अगड़ा कहें। जैसे कि विकास होता है दो तरीके से, एक शिक्षा से और दूसरा व्यापार से। क्योंकि मैं शिक्षा से इंजीनियर हूँ और व्यापार में मेरा व्यापार है, पेट्रोल पंप है। मैं इस तरीके से विकास करूँगा, टेक्निकल विकास होगा यहाँ पर, मैं इंजीनियरिंग कॉलेज होंगे शिक्षा के क्षेत्र पर, पैरामेडिकल कॉलेज होंगे। यहाँ के बच्चा, मेरे राठ क्षेत्र का बेटा ना बाहर पढ़ने जाएगा और ना बाहर कमाने जाएगा।
हमीरपुर में नामांकन करने आए प्रत्याशियों के समर्थकों का जिलाधिकारी कार्यालय गेट पर जमावड़ा देखने को मिला। गौरतलब है कि चुनाव आयोग ने कोविड गाइडलाइंस का पालन करते हुए चुनाव प्रक्रिया में हिस्सा लेने के सख्त निर्देश दिए हैं, जिसके बाद प्रशासन के सामने राजनीतिक पार्टियों के समर्थकों का जमावड़ा हटाना बड़ी चुनौती बन गया। वहीं इस दौरान सीओ सदर का कहना था कि कोविड गाइडलाइंस का नियम तोड़ने वालों पर कार्रवाई होनी चाहिए। आदर्श आचार संहिता के चलते मेरठ की रोहटा पुलिस ने थाने के सामने जबरदस्त चेकिंग अभियान चलाया, जहां पर गाड़ियों को रोककर चेकिंग की गई और संदिग्धों से पूछताछ भी की गई। दरअसल विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। इस चुनाव में धन का उपयोग ना हो, इसको लेकर चुनाव आयोग ने निर्देशित किया हुआ है कि जिसके चलते मेरठ पुलिस लगातार चेकिंग अभियान चला रही है। जहां मेरठ की रोहटा और सुरूरपुर पुलिस ने पूर्व में भी कई लोगों को नकदी के साथ गिरफ्तार किया। हालांकि लोगों से पैसों के बारे में पूछा गया तो स्पष्ट जवाब न आने पर उनके रुपयों को जब्त कर लिया गया। इस दौरान पुलिसकर्मियों का कहना है कि वो इसी तरह चेकिंग करते रहेंगे और विधानसभा चुनाव में किसी भी प्रकार से शराब और धन का उपयोग नहीं होने देंगे। चुनाव के मद्देनजर पुलिस का चेकिंग अभियान लगातार जारी है। इसी कड़ी में देवबंद के अम्बेंटा शाखा के जंगल में हथियार बनाते हुए दो अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया, जहां पर मौके से 80 कारतूस, 315 बोर के 6 और 16 अर्धनिर्मित तमंचे, हथियार बनाने का उपकरण भी बरामद किया गया है। बता दें कि अभियुक्त उम्मीद पहले भी हथियार बनाने के आरोप में जेल जा चुका है और दोनों का कई आपराधिक इतिहास रहे हैं। लखनऊ में अवैध निर्माण कराया जा रहा है। साथ ही एलडीए के नियम कायदों को ताक पर रखकर बिना आदेश बिना मैप के निर्माण कराया जा रहा है। बता दें कि एलडीए उपाध्यक्ष की लाख कोशिशों के बावजूद भी अधिकारी अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं। बख्शी का तालाब जोन में धड़ल्ले से NH4 के किनारे गोदाम का निर्माण कराया जा रहा है। बताया जा रहा है कि गोदाम मालिक मनीष जैन की ऊंची पहुंच के कारण उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। मेरठ के इंचौली गांव में नकाबपोश बदमाशों ने जमकर तांडव मचाया। तमंचे के बल पर पूरे परिवार को बंधक बनाकर जमकर लूटपाट की। इतना ही नहीं, महिलाओं के जेवर तक भी नहीं छोड़े। तकरीबन एक दर्जन बदमाश घर में रखे करीब 17-18 तोले सोने के आभूषण और 85,000 नकदी लूटकर फरार हो गए।
से 1:30 बजे रात के मेरे घर में बदमाश घुसे, 10-12 थे और मेरी बहन के ऊपर तमंचा रखा गया। मैं ऊपर सो रहा था, वो मेरे घर में घुसे, मेरे लूट पाट करी, 18-19 सोना और 70-80 हज़ार रुपये ले गए और लूट पाट करके ले गए मेरे घर से। बंधक बना।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।